देखिए गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आपके लिए देखिए यह टेस्ट है पंद्रह नंबर का। Reasoning का सिलेबस है उसमें नहीं, लेकिन क्वेश्चंस ज़रूर आएंगे, दस या पाँच जरूर क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन का एप्टीट्यूड टेस्ट है, इसलिए उसमें क्वेश्चन ज़रूर रहेंगे। ठीक है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। चार या पाँच वीडियो मैं Reasoning का दे दूंगा कल तक, और आप लोगों का आराम से इसमें हो जाएगा क्वेश्चन सभी तरीके से। ठीक, चलिए, बाकी कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, ज़रूर बताइएगा। और जितने भी प्रीवियस पेपर है उसका आज मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, प्लेलिस्ट को तुरंत करिए। और जो मात्र जो छूट है एक सौ निन्यानवे रुपये का, एक दो दिन और है, लेना है तो ले लीजिए। बाकी अपनी तैयारी को जरूर रखिए। ठीक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बस सब्सक्राइब के लिए ही कर रहा हूँ क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए, बाकी आपकी मर्जी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए देखते रहिए, thank you. पहला क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर शब्द युग्म संख्या को चुनिए। ठीक है, देखिए इसमें क्या करना है कि प्राचीन जिस प्रकार आधुनिक से संबंधित है उसी प्रकार प्रायः से क्या संबंधित होगा, ये हमें बताना है। ये बताइए, प्राचीन का पहले का है, आधुनिक अब की बात कर रहा है, विलोम है। प्रायः का मतलब होता है कि हमेशा लगभग प्रायः ये काम होता रहता है, लेकिन कभी कभार इसी के विलोम, प्रायः के विलोम है ना कभी कभार, तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, इसे एनालॉजी कहते हैं। एनालॉजी का बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन बनता है, खूब पानी मतलब खूब बनता है इसमें क्वेश्चन। ठीक है, एनालॉजी ध्यानपूर्वक एनालॉजी करना है। सेकंड क्वेश्चन क्या कर रहा है, सेकंड क्वेश्चन कर रहा है कि आई सी जिस प्रकार सिक्स से संबंधित है, इसी प्रकार डी पी किससे संबंधित होगा। जिस प्रकार आई सी सिक्स से संबंधित है उसी प्रकार डी पी किससे संबंधित होगा, कैसे संबंधित है देखिए यहाँ पे। तो ये बताइए आई का कितना होता है प्लेस वैल्यू नाइन होता है, और प्लस सी का कितना होता है प्लेस वैल्यू थ्री होता है। नाइन और थ्री कितना होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व अपान टू करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, ट्वेल्व अपान टू करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। ठीक है, ऐसे ही डी का कितना होता है चार और पी का होता है सोलह, सोलह को चार से ऐड करेंगे फिर टू से डिवाइड करेंगे तो एटीन अपान कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी अपान आ जाएगा टू, जब काटेंगे तो कितना आ जाएगा टेन। ठीक है, रूल समझ में आया। इन दोनों को प्लेस वैल्यू को ऐड करके टू से डिवाइड कर देना है, सिक्स आ गया। इन दोनों को प्लेस वैल्यू को जोड़कर ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे तो हमारा आ जाएगा टेन। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट है, अब देखिए कैसे संबंधित है। जिस प्रकार संबंधित है पच्चीस, पच्चीस एक सौ पच्चीस से संबंधित है, पच्चीस एक सौ पच्चीस से संबंधित है, उसी प्रकार छत्तीस किससे संबंधित है। तो पच्चीस को जब देखेंगे आप लोग ध्यान से तो ये पाँच का स्क्वायर है, पाँच पच्चीस पच्चीस, और ये एक सौ पच्चीस जो है पाँच का क्यूब है, पाँच पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस हो जाएगा। ऐसे ही जिस संख्या का वर्ग कर रहा है उसी संख्या का क्यूब करेगा आगे, इसीलिए छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा और छः का जब क्यूब करेंगे तो कितना दो सौ सोलह आ जाएगा। समझ में आया ना, जिस संख्या का स्क्वायर कर रहा है उसी संख्या के लास्ट में क्यूब कर रहा है, यहाँ पे जाएगा दो सौ सोलह, ऑप्शन नंबर सी।
चलिए नेक्स्ट है, इसमें विषम छांटना है, छः से ले, चार से लेकर छः तक दो ठो विषम क्या है देखिए यहाँ पे, अमर्त्य सेन, अब्दुल कलाम, रविन्द्रनाथ टैगोर और सी वी रमन, इन दोनों में अलग क्या है दोनों में से ये बताना है हम लोगों को। देखिए यहाँ पे जब अलग देखेंगे हम लोग तो अमर्त्य सेन हो जाएगा और रविन्द्रनाथ टैगोर हो जाएगा और सी वी रमन, इन सभी लोगों को नोबेल पुरस्कार मिला है, आप सभी लोगों को पता होगा नोबेल पुरस्कार मिला है, लेकिन ये अब्दुल कलाम जी जो है ये नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, इन दोनों में क्या अंतर हो जाएगा देखिए यहाँ पे नौ त्रिक सत्ताईस प्लस एक, पीछे वाले संख्या में तीन का गुणा करके एक ऐड किया है, दस तिहाई तीस प्लस एक गुणे तीन प्लस एक किया है यहाँ पे, गुणे तीन प्लस एक किया है यहाँ पे भी, यहाँ पे ग्यारह तिया तैंतीस गुणे तीन प्लस एक किया है, चौंतीस हो गया यहाँ पे, फिर बारह तिहाई छत्तीस प्लस एक करेगा सैंतीस होना चाहिए था, लेकिन छत्तीस ही है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी क्या है सबसे अलग है, तीनों से अलग है। ठीक है, समझ में आया ना। चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि बी सी यू वी, मतलब यदि क्रम में है, बी के बाद सी आता है ना, यू के बाद वी आता है, यहाँ पे डब्ल्यू के बाद एक्स आता है, आर के बाद एस आता है, M N T U, J K होना चाहिए था, जी आई ये तो सही है, लेकिन जे के होना चाहिए था ना, यहाँ पे सीरियल गड़बड़ हो गया यहाँ पे, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी अलग है सबसे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, दिए गए शब्द में कौन सा विकल्प शब्द नहीं बनाया जा सकता, इसके द्वारा इन्हीं में से ऐसा कौन सा शब्द इसमें से नहीं बनाया जा सकता। देखिए क्विक विटेड है, क्विक विटेड है, अब देखिए क्विट तो बनाया जा सकता है, क्यू आई और डी यहाँ पे क्विट बनाया जा सकता है, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। इसके बाद क्वाइट देखिए यहाँ पे है, यहाँ ए मिल गया तीनों, इसके बाद ई यहाँ पे है, टी यहाँ पे है, ये भी बनाया जा सकता है, ये भी नहीं मिल गया। इसके बाद क्विक सी के यहाँ पे है, ये तो सीधे पहले पहले यहाँ तक ही मिल गया, इसलिए ये भी नहीं बना सकता। जो है आपका क्विल्ट, क्विल्ट एल देखिए इसमें नहीं है, एल नहीं है इसमें, देखिए एल है कहीं नहीं है ना यहाँ पे, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी, यहाँ पे नहीं बनाया जा सकता। ठीक, चलिए नेक्स्ट के यदि देखेंगे हम लोग क्या कर रहा है इसमें कि वे अक्षर चुनिए जो पहले शब्द को पूरा करते हैं और दूसरे शब्द को शुरू करते हैं। क्या है जो पहले शब्द को पूरा करता है और शुरू दूसरे वाले को शुरू करता है। तो यहाँ पे यदि ए टी जोड़ दें तो फ्लूट हो जाएगा और यहाँ पे फ्लोट हो जाएगा और यहाँ पे अटैक शुरू भी हो जाएगा, A double T A C के अटैक शुरू भी हो जाएगा, यहाँ पे फ्लोट यहाँ पे बंद भी जाएगा। ठीक है, और क्या होता है फ्लोट में क्या होता है तैरना। ठीक है, तैरना। चलिए अटैक भी जानते हैं आप लोग, हमला करना होता है। श्रृंखला को पूरा करना है, N O P Q R S होना चाहिए था और यस आपको ऑप्शन में केवल एक ही है, इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, यदि रिथमिक को लिखते हैं, देखिए क्यू जी एक्स इतना लिखते हैं तो यहाँ पे म्यूजिक को क्या लिखा जाएगा, ये ध्यान से देखिए क्या कोड बन रहा है। तो आर के बाद आर के पहले क्यू आता है, एच के पहले जी आता है, इसके बाद वाई के पहले एक्स आता है और टी के पहले, मतलब एक एक माइनस कर रहा है, एक एक माइनस कर रहा है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे म्यूजिक में भी एक माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एल, एम के पहले एल आता है और यू में से एक माइनस करेंगे टी आ जाएगा। इसके बाद है यस में से एक माइनस करेंगे तो आ जाएगा आर, और आई में से एक माइनस करेंगे तो एच हो जाएगा, और सी में से एक माइनस करेंगे तो बी हो जाएगा। L T R H B, option number B, सही है ना, समझ में आया। चलिए नेक्स्ट है, अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिए और शेयर जरूर कर दीजिएगा आप लोग अपने मित्रों में जिनका जिनका भी पेपर है एन बी ई का, ठीक है। चलिए अभी भी जो लोग नए हैं जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोगों को इस चैनल से निश्चित तौर पे लाभ मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए इसमें क्या करना है कि ए से जेड के अक्षरों को कूट भाषा में ऐसे लिखा गया, लिखा जाता है। देखिए कैसे, यहाँ आप देख लीजिए, उस कूट भाषा में Y B H N I M को कैसे लिखा जाएगा। देखिए जो कैपिटल लेटर है उसका कुछ ना कुछ कोड दिया गया है नीचे, बी का आई है, सी का एन है, डी का एन है, तो ऐसे ही हमें ढूंढना है, किसका ढूंढना है, Y B H N I M का कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। अब देखना है, देखिए यहाँ पे आ जाता है वाई बी, ठीक है, आ, हम्म, वाई का कोड क्या है यहाँ पे, देखिए वाई का कोड है सी। इसके बाद बी का कोड क्या है, ऊपर चले हम लोग देखें बी का कोड तो आई है, देखिए यहाँ पे बी का कोड क्या है, आई है, वाई का कोड सी है। इसके बाद आपका हो जाएगा एच, तो वाई का कोड आ गया हमारा सी और बी का कोड आ गया हम लोगों का आई। एच का कोड क्या है यहाँ पे देखिए क्यू, एन का कोड कहाँ गया आपका, एन यहाँ पे, तो इसका कोड है डी। इसके बाद आई का कोड यहाँ पे आ जाएगा एम, और कैपिटल एम का कोड हो जाएगा आपका U. C I Q D M U, C I Q D M U, यहाँ पर हो जाएगा C I Q D M U, क्या था, C I Q D M U, यही इसमें ढूंढना है। अब देखिए कहीं है इधर, ये सब है ही नहीं, ये भी नहीं है, यहाँ पे ऐसे ऐसे ढूंढ दीजिए, ये भी नहीं है, यहाँ, यहाँ देखिए इस वाले में ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा क्योंकि यही में है तीसरा नंबर पर, C I Q D M U, ठीक है।
बस इसका कोड ढूंढकर पता लगाना था, लिख देना था आंसर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए क्रम में ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनको तीन या पाँच से पूरी तरह विभाजित किया जा सकता है, उनके ठीक बाद भी विषम संख्या है तथा ठीक उनके बाद मतलब विषम संख्या के बाद भी कोई सम संख्या भी है, ये ध्यान रखना है। जब ऐसे आप लोग खोजेंगे इसमें जोड़ा तो केवल दो जोड़े मिलेंगे, क्या क्या, तीन, पच्चीस और अठारह, एक ही जोड़ा हो गया, और इक्कीस और यहाँ पे पैंतालीस, छियालीस, ये तीन से भी डिवाइड हो जाएगा, पाँच से डिवाइड हो गया यहाँ पे। इसके बाद एक तीन के बाद एक विषम संख्या भी है, इसके बाद एक सम संख्या भी है। यहाँ पे देखिए तीन से डिवाइड हो गया, ये पाँच से भी डिवाइड हो गया, इसके बाद ये सम संख्या भी है, ठीक। तो केवल दो जोड़े मिलेंगे, कितने, दो जोड़े मिलेंगे, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि तीस छात्रों की कक्षा में महेश जो है बाएं से चौदहवें स्थान पे है, तो महेश जो है आपका एल से फोर्टीन है, एल फोर्टीन है क्रम पे है, तथा रमेश दाएं से बीसवें क्रम पे है, आर ट्वेंटी है, ठीक। और रमेश और महेश के बीच कितने छात्र हैं, टोटल कितने हैं, तीस है। तो ये बताइए कि जब रमे आपका जो किसका महेश का, महेश का यदि चौदहवें है आपका बाएं से, तो दाएं से कितना हो जाएगा, तो थर्टी माइनस फोर्टीन करके एक जोड़ देंगे यहाँ पे, कितना हो जाएगा, छः आ गया यहाँ पे वन, सोलह और प्लस एक सत्रह, सत्रहवां हो गया दाहिने से, सत्रहवां हो गया दाहिने से। यदि ये महेश है तो इसका इधर से हो गया चौदहवां और इधर से हो गया सत्रहवां, ठीक। और ये देखिए रमेश दाएं सिरे से बीसवें क्रम पे है, रमेश जो है दाएं सिरे से मतलब इधर से रमेश बीसवें पे है, सत्रह है, अठारह, उन्नीस, बीस, बीसवें स्थान पे है। तो इसके और इसके बीच में कितने लोग हैं, दो ही लोग तो बचे ना, कितने लोग हैं, दो लोग हैं, ये ध्यान रखिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट है, प्रत्येक शब्द में, प्रत्येक शब्द में प्रत्येक अक्षर का केवल एक बार प्रयोग करना है और बताना है कि कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, अर्थपूर्ण बनाना है, ठीक है। तो ए ई आर है, इसका क्या हो जाएगा, एक तो पहला ही बन गया आर, जिसे हम लोग यूज करते हैं, है जिसके मतलब होता है, और ईयर एक हो जाएगा कान, ठीक है। इसके बाद एक क्या है, एरा, ठीक है, कि इतना इतना एरा हुआ आपका, समझ रहे हैं, सन, ईस्वी सन, ये हो गया तीन, तो कितने तीन बन सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी, और कोई नहीं बनेगा इसका। नेक्स्ट है कि ए बी सी डी और ई पांच स्टील के बॉक्स हैं, ई केवल ए से भारी है और सी ए और ई से भारी है। देखिए पाँच हैं स्टील। ई जो है केवल और केवल ए से भारी है, मतलब इससे भारी, नीचे केवल ए है बस और कोई नहीं है। सी जो है ए और ई दोनों से भारी है, सी जो है ई और ए दोनों से भारी कर दिए, ठीक है। इसके बाद बी से कम भारी है, मतलब ये बी से कम भारी है, जो सबसे भारी नहीं है, मतलब बी सबसे भारी नहीं है, मतलब इसके ऊपर भी कोई है, तो कौन बचा, डी बचा, ये सबसे ऊपर हो गया, ठीक। अच्छा, तो पूछा क्या है, कौन बॉक्स में सबसे भारी है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर डी हो जाए, ऑप्शन नंबर क्या, सॉरी ए हो जाएगा, क्या डी, सबसे भारी कौन हो जाएगा, डी, ठीक है। सबसे ऊपर कौन है, डी है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है, A is equal to five, B is equal to six, C is equal to seven. अब देखिए इसमें क्या क्या करना है कि एक यहाँ ए की प्लेस वैल्यू वन है, इससे चार ज़्यादा है, बी की क्या होती है दो, इससे चार ज़्यादा है, सी की तीन है तो इससे चार ज़्यादा है, चार ज़्यादा है, चार चार ज़्यादा करना है। <coughs> सॉरी, अंकों से कौन सा शब्द बनेगा बनेगा। देखिए यहाँ पे सोलह में चार ऐड करेंगे टी हो जाएगा, पाँच में चार ऐड करेंगे क्या हो जाएगा आपका, देखिए ये ऐड किया हुआ है, इसमें माइनस करेंगे ना, हाँ सोलह में से चार माइनस करेंगे एल हो जाएगा आपका, पाँच में से चार माइनस करेंगे ए हो जाएगा हमारा, इसके बाद सत्ताईस में से चार माइनस करेंगे तेईस का मतलब हो जाएगा हम लोगों का डब्ल्यू, इसके बाद हो जाएगा उनतीस में से चार करेंगे पच्चीस का मतलब वाई हो जाएगा। अब इतना से मिला लीजिए, ए होगा ही नहीं, ए होगा ही नहीं, ए होगा ही नहीं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, एक खुदरा दुकान में चौ चौवन अलमारियाँ थी, प्रत्येक अलमारी में अट्ठाईस रैंक बने थे, ठीक है। कितना, एक खुदरा दुकान में चौवन अलमारियाँ थी, प्रत्येक अलमारी में अट्ठाईस रैंक बने थे। इसके बाद प्रत्येक रैंक में दस बॉक्स रखे गए थे और प्रत्येक बॉक्स में भी क्या चार कमीजें रखी गई थी। एक दिन में पाँच सौ बॉक्स बेचे गए और दो सौ पचास खरीदे गए, तो उन दिन कितनी कमीजें थी। बहुत ध्यान से पढ़ना है, अगर नहीं समझते फिर से पढ़िए, दो बार तीन बार क्वेश्चन पढ़िए, लेकिन बहुत ध्यान से क्वेश्चन को सुनिए, ठीक। चलिए आगे देखते हैं कि आगे देखिए यहाँ पे क्या है कि अब शुरू कैसे करें सॉल्व करना। यहाँ पे ये करना है कि टोटल, यदि टोटल कमीजों की संख्या पहले निकालना है तो इसका, इसका, इसका और इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा यदि फोर्टी फोर का, टेन का और ट्वेंटी एट का, फोर का जब मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, मल्टीप्लाई करके देख लीजिए सिक्स जीरो फोर एट जीरो आएगा। कितना, सिक्स जीरो फोर एट जीरो आएगा, ठीक है। अब बेचे गए जो कितने हैं बॉक्स, कितने बेचे गए बॉक्स, पाँच सौ बेचे गए बॉक्स, खरीदे कितने गए, ढाई सौ खरीदे गए, अर्थात कितने कम हुए, मतलब बचे कितने, ढाई सौ ही ना, क्योंकि पाँच सौ बेचे गए और जो ढाई सौ खरीदे गए, तो इसमें पाँच सौ में से ढाई सौ अगर माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, ढाई सौ ही तो बचेगा ना तब।
यहाँ पे ढाई सौ बच गया, ठीक है। चलिए ढाई सौ बचा यहाँ पे। अच्छा, और ढाई सौ और प्रत्येक बॉक्स में कितने हैं आपके जो कमीज हैं, चार हैं, तो ढाई सौ में चार का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हो जाएगा एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार कमीज हो गया। टोटल कमीज कितनी थी, six zero four eight zero kameez थी टोटल, और इसमें से एक हज़ार कमीज जो है आपकी कम हो गया, ठीक है। तो उस दिन की पूरी कमीजों की संख्या कितनी हो जाएगी, छः हज़ार आपका साठ हज़ार चार सौ अस्सी माइनस एक हज़ार जब करेंगे कितना हो जाएगा, उनसठ हज़ार चार सौ अस्सी, क्या उनसठ हज़ार चार सौ अस्सी। समझ में आया ना? नहीं समझ आएगा फिर से रिवाइंड करके देखिए, एकदम आसान से समझ में आ जाएगा। पहले क्या करना है कि सभी जो इधर दिए हैं चौवन अलमारियाँ और अट्ठाईस रैंक और दस बॉक्स और चार कमीज का मल्टीप्लाई आपस में करेंगे तो टोटल आपका संख्या आ जाएगी कमीजों की, ठीक है। फिर उसके बाद जो बचा है आपका 500 बॉक्स बेचे गए उस दिन और 250 खरीदे गए, ठीक है। तो इसमें से बचे कितने, दो सौ ढाई सौ ही बचे ना, और एक बॉक्स में चार कमीज है तो इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हज़ार हो जाएगा आपका, ठीक। और टोटल कितने हैं, साठ हज़ार चार सौ अस्सी हैं, इसमें से एक हज़ार जब माइनस करेंगे उनसठ हज़ार चार सौ अस्सी आ जाएगा हम लोगों का आंसर, ठीक। चलिए यदि आगे हम लोग चलेंगे तो क्या आगे क्या कह रहा है ये देखना ध्यान से। इंस्ट्रक्शन है किसके लिए आपका, निर्देश है आपका अठारह से लेकर इक्कीस तक के लिए। ये आपका है क्यूब से संबंधित है। आठ सेंटीमीटर भुजा के एक ठोस घन के विपरीत फलकों पर लाल, नीले और काले रंग से रंगा गया है। मतलब एक साइड लाल है तो उसके विपरीत साइड भी लाल है, नीला है तो उसके विपरीत साइड भी नीला है, काला है तो उसके विपरीत साइड भी काला है। इसे दो सेंटीमीटर भुजा के घनाकार टुकड़ों के बॉक्सों में काटा जाता है, ठीक है। तो ए एन बराबर कितना हो जाएगा आपका, eight upon two is equal to four हो जाएगा। जब एन बराबर फोर हो जाएगा तो आप सभी लोग जानते हैं कि इसके बाद कोई भी क्वेश्चन रहे आंसर तो आप लोग दे ही देंगे क्योंकि उस फार्मूला सभी लोग पता है। कितने घनों के केवल दो फलक रंगे हुए हैं, जब दो फलक की बात आती है तो हम लोगों का फार्मूला बन जाता है twelve n minus two, twelve n minus two. N कितना था, फोर था, और यदि हम लोग करेंगे तो ट्वेल्व माइनस चार में से दो जाएगा दो, आ जाएगा क्या आंसर, चौबीस, ठीक, चौबीस हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दो सतह केवल रंगा रहेगा तो ऑप्शन यही आ जाएगा हम लोगों का, ठीक है। चलिए फार्मूला नेक्स्ट है कि कितने घनों के केवल दो फलक रंगे हुए हैं, तो चौबीस हो गया आंसर हमारा सही है। इसके बाद अगला चलेंगे, कितने घनों के दो फलक लाल और काले रंग से रंगे हुए, उनके शेष फलक बिना रंगे हुए हैं। देखिए ध्यान से यह वाला क्वेश्चन क्या करना है कि बताइए, टोटल बारह होते हैं ना सिरा, ठीक है, बारह होते हैं आपके। अच्छा बारह जब होते हैं तो उसमें से तो ये जान लीजिए कि आठ तो पूरे क्या बीच में किनारों वाले हो जाएंगे। जो आठ हैं किनारों वाले तो तीन तीन कलर्स हो जाएंगे ना, आठ जो किनारों वो तीन कलर्स हो जाएंगे। इसीलिए बारह में से जब आठ माइनस कर देंगे हम लोगों को, जो कोरों की संख्या है उसमें से जब बचेगा कितना हमारा, चार बचेगा, चार फलक बचेगा। अब बताइए चार में चार यहाँ पे बचा, इसके बाद यन माइनस टू कर देंगे, यन की संख्या कितनी है, चार है, चार में से दो जाएगा दो बचेगा और आठ हो जाएगा क्या, उन दो फलक जो दो हैं जो लाल और काले रंग से रंगे हुए हैं उनमें शेष फलक बिना रंगे हुए भी हैं। ठीक है, कितने, आठ हैं, चार लाल वाला, चार आपका काला वाला। ठीक है, चलिए ये ध्यान रखे रहिए। अगला ट्वेंटी नंबर है कि कितने घनों का एक फलक नीला और एक फलक लाल से रंगा हुआ है, उनके शेष फल के रंगे या बिना रंगे हुए भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये जान लीजिए, अभी तो हम लोग पहले ही क्या अभी निकाले ही हैं दो सतह वाला, और जो यहाँ पे किनारों पर आठ सतह, किनारों पर कितने आठ सतह हैं और आठों तीनों रंग से रंगे हुए हैं, मतलब उसमें तो दो रंग तो मिल ही जाएगा ना, तो ओ प्लस ओ आठ हो गया, यहाँ पे कितना आठ आठ सोलह हो गया, यहाँ पे सिक्सटीन। ठीक, चलिए चलिए नेक्स्ट है, कितने घनों के तीन फलक अलग अलग रंगों से रंगे हैं, तो कितने घनों के तीन फलक जो हैं अलग अलग रंगों से रंगे हैं। आप जब ऐसा क्वेश्चन जहां भी पूछे आंख मूंद कर आठ मार दीजिएगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि घन के जो आपके सभी किनारों पर चार रंग होते हैं, तो तीन रंग तो मिलेंगे ही, तीन अलग अलग रंग के, ठीक है, चार नीचे चार ऊपर, अलग अलग रंग से हैं। ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, इसका थोड़ा सा विजिबिलिटी कम है, मैं पढ़ के सुना दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिए कि मोहन पूरब की ओर पंद्रह किलोमीटर चला, ठीक है, पंद्रह किलोमीटर चला देते हैं मोहन को पूरब की ओर। इसके बाद फिर दाएं मुड़ा, मतलब इसका दाहिने यहाँ पे हो गया और बीस मीटर चला, ठीक है। इसके बाद आपका हो जाएगा फिर दाएं मुड़ा और पंद्रह किलोमीटर, पंद्रह मीटर चला, फिर दाएं मुड़ा पंद्रह मीटर चल गया। अब मोहन अपने शुरुआती बिंदु से किस दिशा में है, तो शुरुआती बिंदु यहाँ पे था, मोहन अब यहाँ पे है, नीचे की ओर है तो दक्षिण दिशा में है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, समझ में आया एकदम। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं आगे। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक महिला ने एक फोटोग्राफ की ओर इशारा करते हुए कहा, मतलब एक महिला कोई है और एक फोटोग्राफ है, इसकी ओर इशारा करते हुए कहा कि इस व्यक्ति के पुत्र की बहन मेरी सास है। इस व्यक्ति की पुत्र की बहन, सॉरी बहन यहाँ पे हो जाएगा मेरी सास है, मतलब ये सास किसकी, इनकी कोई लड़का होगा और लड़के के कोई पत्नी होंगी, ठीक, यही तो होगा ना। ये पूछा जा रहा है कि इसका और इस जो व्यक्ति हैं इनका क्या संबंध है फोटो वाले से। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इनका तो ये लड़का हो गया और लड़का का बहन सिस्टर क्या हो जाए, ये भी लड़की हो गई, ठीक है। तो ये हैं इनकी लड़की हो गई, और लड़की की जो होते हैं आपके लड़के क्या लगते हैं आपके, नाती या देवता कहते हैं उसे ना। और यहीं पे देखिए, यहाँ पे देवता की पत्नी देवता हो जाएगी, वो भी देवता कहलाएगी। क्या कहलाएगी, देवता, ठीक, ऑप्शन नंबर सी। जिसे इस जो पत्नी थी, जो लड़की थी, वो उसके पति जो है, पति के नाना होंगे तो उसके भी नाना होंगे, तो देवता कहलाएगी, ठीक। चलिए नेक्स्ट, एक घड़ी को आईने के सामने रख, रखने पर लगता है कि सात बजकर दस मिनट हुआ है, घड़ी में सही समय क्या है। जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन हो, चाहे जो भी क्वेश्चन आए ऐसा, बस आप लोगों को करना क्या है, ग्यारह बजकर साठ मिनट में से घटा देना है, आंख मूंद कर सभी आंसर आ जाएगा। पचास हो गया और चार हो गया, चार बज के पचास मिनट वास्तविक समय इसका हो रहा है, ठीक, चार बज के पचास मिनट, ऑप्शन नंबर ए सही एकदम लगा ना, तो इसी बात पे एक लाइक बनता है। चलिए नेक्स्ट है कि ए का अर्थ मल्टीप्लाई है, डी का अर्थ प्लस है, के का अर्थ भाग है और एन का अर्थ माइनस है। डी का अर्थ क्या है, प्लस है, ए का अर्थ क्या है, गुणा है, इसके बाद एन का अर्थ क्या है यहाँ पे, माइनस है, और ए का अर्थ क्या है, गुणा है। तो पंद्रह छक्का नब्बे हो गया यहाँ पे, प्लस बीस हो गया यहाँ पे, यहाँ पे माइनस तेरह चौका बावन हो गया, बीस और नब्बे एक सौ दस हो गया, एक सौ दस में से बावन माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, अंठावन, फिफ्टी एट। वेरी फास्ट एकदम करिए कैलकुलेशन, तभी आएगा मज़ा। <clears throat> यदि आने वाले कल के, ये वाला एकदम प्रैक्टिकल करके मैं बताता हूँ, कभी गलत नहीं होगा आप लोगों को। पहले तो जान लीजिए कि ये आज है, फिर करा है आने वाला कल, मतलब आगे चलेंगे हम लोग, ये है आने वाला कल, कि दो दिन बाद करा है, एक दिन दो दिन बाद, मतलब ये वाला दिन क्या है, बृहस्पतिवार है, ठीक, अच्छा तो दिन होगा। तो बीत, बीते कल से, मतलब बीत गया कल, ठीक है, इससे तीन दिन पहले सप्ताह का कौन सा दिन था, मतलब एक दिन दो दिन तीन दिन पहले सप्ताह का कौन दिन था, ये ना, ये इसको पूछा जा रहा है। बृहस्पति ये था, इसके पहले क्या आ जाएगा आपका, बुध, इसके पहले मंगल, सोम, रवि, शनि, शुक्र, बृहस्पति, बुध, मंगल। अब बताइए आप लोग, कोई भी आपको दिक्कत हुआ इतने में?
कोई दिक्कत नहीं हुआ ना, आपका सीधे सीधे मंगल आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक, ऑप्शन नंबर बी। तो ऐसे ही आप लोग भी बनाएंगे एकदम आसानी से, बिना किसी ट्रिक के, बिना किसी झिझक के। आपके दिमाग में हमेशा रहेगा, ट्रिक रहेगा, आज है कल भूल जाएगा, लेकिन ये कभी भी नहीं भूलेगा यदि आप लोग इसे अपना कॉन्सेप्ट बना लें तो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, इसमें भिन्न क्या छाटना है। देखिए ये देखिए इसका सेम टू सेम नीचे और ये सबसे अलग दिख रहा है आप लोगों को सबसे ही, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे भी देख लीजिए अलग छाटना है, सॉरी अगला क्या हो गया आकृति इसमें, तो ये देखिए यहाँ पे नीचे है तो इसका एक गोला भी रंगा हुआ है, और यहाँ पे देखिए ये ऊपर है तो यहाँ पे ऑप्शन ये, हाँ इसमें से देख लीजिए एक ही रंगा रहना चाहिए, ये तो दोनों होगा ही नहीं, ये ऊपर रंगा है तो ये भी इसमें भी ऊपर रंगा रहना चाहिए, और ये त्रिभुज है तो यहाँ पे गोला होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस है। उनतीस में क्या कर रहा है कि नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, तो कितने त्रिभुज हैं एक गिनना शुरू करिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे एक दो और दोनों मिला के तीन, तो तीन त्रिभुज यहाँ पे हो गए, तीन यहाँ पे हो गए, तीन यहाँ पे हो गया। ठीक, यही तीन यहाँ पे भी हो गया, ध्यान से देखिएगा। ठीक, तीन त्रिभुज हो गए ना। अच्छा, तीन तीन छः तीन नौ तीन चौके बारह, बारह और एक यहाँ पे एक तेरह, एक चौदह, चौदह हो गया। अच्छा, चौदह के बाद क्या हो गया यहाँ पे एक देखिए यहाँ पे पूरा पंद्रह और यहाँ पे सोलह, एक यहाँ पे सत्रह, कितने हैं सत्रह। ऑप्शन यहाँ पे सोलह ही है लेकिन यहाँ पे सत्रह हो गया त्रिभुज, कितने सत्रह त्रिभुज है। आंसर नंबर डी होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे सेवनटीन कर लीजिए, ये वाला ऑप्शन गलत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या कर रहा है। थर्टी फाइव है कि वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से पचासी में भारत में उर्वरक का उपभोग आठ दशमलव दो एक टन था। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे तक यह तेरह दशमलव सात पाँच टन हो गया। इसके बाद दो हज़ार में सोलह भी टन भी हो गया। इसके बाद पहुंच जाने की आशा है, मतलब दो हज़ार की बात कर रहा है। आपका निष्कर्ष क्या होगा इसमें से? तो यदि आप सही से सब कुछ जानते हैं तो बहुत आसानी से इस क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। देख रहे हैं लगातार बढ़ रहा है ना, तो उर्वरक में उपभोग में स्थिति है ये भी गलत है आपका, लगातार गिरावट आई है एकदम बिल्कुल गलत है, दृष्टिगोचर नहीं होती ये भी गलत है। लेकिन ये देखिए डी वाले में क्या कह रहा है कि उर्वरक उपभोग में निरंतर वृद्धि हो रही है, एक बिल्कुल सही है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि, कि सभी दोषी राजनीतिक गिरफ्तार कर लिए गए हैं, टॉम और गोपाल गिरफ्तार लोगों में शामिल है। ठीक है, टॉम और गिरफ्तार जो है, गोपाल जो है गिरफ्तार लोगों में शामिल है। तो टॉम और गोपाल दोषी थे ये तो ठीक है, एकदम ठीक निकल रहा। टॉम और गोपाल राजनीतिक ये जरूरी तो है नहीं।
सभी गिरफ्तार राजनीतिज्ञ थे ये भी जरूरी नहीं है, सभी राजनीतिज्ञ दोषी थे ये भी सही नहीं है। लेकिन एकदम जो बिल्कुल एकदम सटीक बैठ रहा है वो क्या है आपका, ए है, टॉम और गोपाल दोषी थे। ठीक, नेक्स्ट है क्या कर रहा है, देखिए लकड़ी कुर्सी और टेबल क्या दर्शाती है। देखिए यहाँ बीच में लकड़ी हो गई, ये टेबल हो गया, कुर्सी हो गया, ऑप्शन नंबर सी। क्योंकि सभी लकड़ी, सभी टेबल जो है लकड़ी की नहीं बनती है, प्लास्टिक की भी टेबल होते हैं। ठीक, चलिए आगे है नेक्स्ट। यहाँ पे है लुप्त संख्या बताना है कि यहाँ पे क्या होगा। देखिए नौ चौक का छत्तीस प्लस चार चालीस हो जाएगा, सात पच्चीस पैंतीस प्लस पाँच करेंगे चालीस हो जाएगा, आठ छः अड़तालीस प्लस छः करेंगे चौवन हो जाएगा, और सत्रह तीन इक्यावन प्लस तीन करेंगे चौवन हो जाएगा, इक्कीस त्रिक के तिरसठ प्लस तीन करेंगे छाछठ हो जाएगा, दस छक्का छाछठ, दस छक्का छाछठ, सॉरी दस छक्का साठ होगा ना, दस छक्का साठ प्लस छः करेंगे छाछठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है लुप्त पद ज्ञात करना है। लुप्त पद क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक सौ चौवालीस बत्तीस इक्कीस। ये बताइए कि एक सौ चौवालीस किसका वर्गमूल है, वर्ग है, बारह का, एक किसका है ग्यारह। ठीक है, ग्यारह और बारह का मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ बत्तीस आएगा, और आ, ये आठ का वर्ग है, ये है सौ का, दस का वर्ग है, और दस और आठ का मल्टीप्लाई करेंगे अस्सी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए शब्दकोश में तीसरे स्थान पर कौन सा शब्द आएगा, इस सब का जो मेरा पुराना वीडियो देखते हैं आ रहे हैं वो लोग जरूर जानेंगे। मैं बताते आता हूँ कि पहले लिख लीजिए एक क्रम, इसके बाद काटते चलिए। बी बी सभी में समान है, काट दीजिए। ए ए सभी में समान है, काट दीजिए। एल एल सभी में समान है, काट दीजिए। इसके बाद इसके बाद भी एल एल है भी काट दीजिए। अब आई आई ये सब में समान है, भी काट दीजिए। अब बताइए, रुकिए यहीं पे, एस एस ई है तो पहला नंबर पर तो ए आ जाएगा, सी। ठीक है, इसके बाद दूसरा नंबर इन्हीं दो में से कोई आएगा, तो अब आगे चलिए, इन दोनों में एक काट दीजिए, इन दोनों में एक काट दीजिए। अब बताइए इन दोनों में एक काट दीजिए। अब बताइए सी आए पहले कि टी आएगा, तो दूसरा नंबर पर ए आ जाएगा और तीसरा नंबर पर डी वाला आ जाएगा, ये चौथा नंबर सबसे लास्ट में आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। सबसे आसान तरीका और बेस्ट तरीका है, ये जान लीजिएगा। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है शब्दों का सही सार्थक आरोही क्रम क्या होगा, तो शब्दों का सही सार्थक आरोही क्रम क्या हो जाएगा ये बताना है हम लोगों को। देखिए सबसे पहले क्या हो जाएगा, अनुभूति, किसी चीज़ की अनुभूति। ठीक है, उसके बाद बोध, तो पहले पाँच फिर दो, फिर इसके बाद समावेश फिर करते हैं हम लोग चार, फिर इसके बाद स्कीम का निर्धारण करते हैं तीन, फिर इसके बाद समायोजन लास्ट में करते हैं एक, पाँच दो चार तीन एक, पाँच दो चार तीन एक, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, समझ आया। चलिए नेक्स्ट है, आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पे ये जो यहाँ पे बगल में आ जाएगा, यहाँ पे ऐसे हो जाएगा, एन हो जाएगा, इसके बाद आई हो जाएगा, फिर एन हो जाएगा, इसके बाद डब्ल्यू हो जाएगा, ओ हो जाएगा, आर हो जाएगा, एफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर पहले ही दिख रहा है, ऑप्शन नंबर पहला सही हो गया। ठीक, उल्टा मिरर में दिखाना है, यहाँ पे बदला ही नहीं है आर को, यहाँ पे देखिए डब्ल्यू को बदल दिया है, गलत हो गया, यहाँ पे भी गलत हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, दी गई प्रश्न आकृति कौन सी उत्तर आकृति में निहित है? कौन सी उत्तर आकृति में निहित है? देखिए आपको सीधे सीधे दिख रहा होगा कि जो ए है आपका इसी में बना हुआ दिख रहा है। ठीक है, ए है इसी में बना हुआ दिख रहा है। बीच में कुछ क्वेश्चन कट गए होंगे, आप लोग देख ध्यान दिए होंगे तो इसलिए कट गए हैं, उसके ऑप्शन गलत थे और लगभग पूरे ऑप्शन गलत थे, इसीलिए काट दिए गए हैं। अगले वाले टेस्ट में पूरा का पूरा लिया जाएगा, घबराइए मत। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि साठ परिवारों में से तीस परसेंट परिवारों के पास अपनी अपनी कार है। साठ परिवार हैं, इसमें तीस परिवार, मतलब साठ परिवार हैं, इसमें से तीस के पास जो है आपके क्या तीस परसेंट क्या हो जाएगा, छत्तीस अठारह, अठारह आ जाएगा, अठारह के पास क्या है, कार है, सी। इसके बाद शेष परिवारों के पचास परसेंट, मतलब अठारह से माइनस हो जाएगा बयालीस बचेगा, बयालीस का पचास परसेंट इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस परिवारों के पास है मोटरसाइकिल, मतलब एम मोटरसाइकिल हो गया। इसके बाद जो बचे तो हो जाएगा बयालीस, इक्कीस बचा, फिर इक्कीस के पास क्या हो जाएगा, साइकिल बचा है, शेष परिवार के पास साइकिल अपनी है। पूछा जा रहा है कितने परिवार के पास अपनी साइकिल है, इक्कीस, सीधे सीधे आंसर आ गया इक्कीस, क्या इक्कीस आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि तरुण की आयु एक पूर्णांक संख्या का घन है। ध्यान दीजिए, तरुण की आयु एक पूर्णांक संख्या का घन है। दो वर्ष पूर्व यह एक अन्य घन, एक अन्य पूर्णांक का वर्ग था। तरुण को कितने वर्ष प्रतीक्षा करनी होगी जब उसकी आयु फिर किसी पूर्णांक का घन हो जाए? ठीक है, देखिए इसमें क्या करना है, आप लोगों को शुरू से देखना पड़ेगा। तो दो का क्यूब क्या आठ होता है, आठ मान लीजिए इसका, ये कह रहा है कि वर्तमान में किसी घन है, किसी संख्या का पूर्णांक का घन है। ठीक है, तो दो यदि लेंगे तो आठ हो जाएगा। तो आठ वर्ष यदि मान लीजिए आज है तो दो वर्ष पहले छः था, लेकिन छः किसी का वर्ग तो है नहीं, इसलिए दो कट गया। अब तीन लेंगे, तीन का वर्ग क्यूब कितना होता है, सत्ताईस होता है, और दो वर्ष पहले इसका पच्चीस होता है, मतलब सत्ताईस क्यूब भी है और पच्चीस दो साल पूर्व ये वर्ग भी है, इसका मतलब ये बिल्कुल सही एकदम है। ठीक है, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, सत्ताईस वर्ष था अब हो जाएगा पच्चीस वर्ष। पूछा क्या है कि अगला आप कब इंतजार करना पड़ेगा कितना कि ताकि वो क्यूब बने, तो कब अगला देखिए यहाँ पे सत्ताईस है, इसमें कितना अगला कब बनेगा आपका क्यूब, तो अगला क्यूब बनने के लिए हम लोगों को देखिए आ जाएगा यहाँ पे चार, अगली संख्या क्या है, चार का घन है चौंसठ, तभी तो चौंसठ बनेगा, तभी तो अगला घन बनेगा ना। तो अब चौंसठ बनने में कितना समय है, सत्ताईस माइनस कर दीजिए इसमें से, यहाँ पर जाएगा चार, चौदह में से सात गया सात, यहाँ पर जाएगा तीन, सैंतीस वर्ष अभी बाकी और है बनने में, सैंतीस वर्ष, ठीक है। उसके बाद एक पूर्ण संख्या फिर हो जाएगा इसका, पूर्ण घन हो जाएगा इसकी आयु। आशा करते हैं अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप अपना सोल्यूशन खुद लिखिए और कमेंट बॉक्स में बताइए हमें। अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो मैं अगले वीडियो में उसका सोल्यूशन जरूर भेज दूंगा। चलिए, और अगर अच्छा लगा वीडियो जरूर लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब किए नहीं किए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिले आपको तुरंत पहुंच जाए। वीडियो को जरूर शेयर करें। धन्यवाद।